मुझे लगता था कि हमारे Ex-Cricketers में जो है दम नहीं है सच्ची और सही बात बोलने का, और कहीं ना कहीं वो भी अब वो मीडिया की मैनिपुलेशन में बीच में घुस चुके हैं और मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं। ये वीडियो रिएक्शन है, मेरा रिस्पॉन्स है harbhajan singh की एक लेटेस्ट वीडियो जो मैंने देखी है, उसमें नई T20 जो है साइड सेलेक्ट की गई है और उसमें बताया गया है कि क्यों T20 में ये नए प्लेयर्स लाने चाहिए। मैं किसी स्पेसिफिक प्लेयर के ऊपर नहीं कह रहा कि उनका क्या सही है या क्या गलत। दो पॉइंटर्स। सबसे पहले ये जो आपने T20 की टीम अपनी तरफ से कही है कि ये नई टीम होनी चाहिए, क्या हम वाकई में ये मान रहे हैं कि हमारी जो पुरानी टीम है उसे अभी तक ड्रॉप नहीं किया गया है? जो परफॉर्मेंस बेसिस पर उनकी सिलेक्शन नहीं होनी चाहिए वो अभी भी सिलेक्टेड हैं? क्या अभी भी RohitSharma उस टीम का जो है हिस्सा और उस टीम के कैप्टन हैं जो कि वो लगातार कहते रहते हैं? और अगर सपोज करो RohitSharma उस T20 में, आपने तो ये कहा है ना कि ये नई T20 टीम हमारी होनी चाहिए, अगर RohitSharma उस west indies के दौरे पर T20 में जाते हैं, क्या hardik pandya कैप्टन नहीं होंगे? और अगर आप कहते हैं hardik pandya ही कैप्टन होंगे तो भाई साहब RohitSharma की टीम में ऑलरेडी प्लेस ड्रॉप हो चुकी है, फिर ये नई टीम पुरानी टीम ले जाने का लॉजिक नहीं समझ आता। नंबर दूसरा पॉइंट, ViratKohli, आप सभी को जो है नई टीम में डाल रहे हैं। ViratKohli मेरा कोई पर्सनल फेवरेट नहीं है ViratKohli, और मैं being a fan, being a Indian, being a कुछ भी ऐसा ViratKohli की फेवर नहीं कर रहा हूं, बट ViratKohli आप किस हक से, किस हिसाब से T20 के स्क्वाड से निकालना पसंद करेंगे? क्या उनकी आईपीएल में परफॉर्मेंस बुरी थी? क्या उनका जो है, अ, वर्क एथिक्स बुरे हैं? क्या उनकी फिटनेस कहीं भी आपको ऊपर नीचे दिखती है? रही बात यंगस्टर्स की, ViratKohli 34 साल के हैं, इजीली 4 साल जो है सर्व कर सकते हैं। चलिए 4 साल ना सही, RohitSharma 36 साल के हैं, तो इजीली ViratKohli जो है 2 साल तो और जो है सर्व कर ही सकते हैं। तो भाई साहब किस हिसाब से ViratKohli को ड्रॉप किया गया? ये जो एजेंडा आज की तारीख में बना दिया जो आता है ना, RohitSharma और ViratKohli को दोनों को एक ही लेवल पर लाकर जो है ड्रॉप कर दो, ड्रॉप कर दो। RohitSharma T20 से अपनी फिटनेस की बदौलत, अपनी पुअर परफॉर्मेंस ऑफ आईपीएल के बदौलत, अपनी पुअर परफॉर्मेंस ऑफ टी ट्वेंटीज के बदौलत जाएंगे भाई साहब, अगर जाएंगे। और अगर गए नहीं अभी तक तो I am shock, I am shocked, I am surprise. और वहां पर hardik pandya को क्लियरली जो है कैप्टन आप घोषित नहीं करवा पा रहे हैं, कर पा रहे हैं, और आप मान ही नहीं पा रहे हैं। जब आप T20 की साइड बना रहे हैं, आपका कहना है आप रेस्ट कीजिए, इन्हें रेस्ट करवाइए और नई टीम को लेकर जाइए। भाई साहब ऑलरेडी आई थिंक हमारी नई टीम होनी चाहिए, और उस नई टीम में कृपया कर कर हाथ जोड़कर बेनती है मेरी आपसे कि RohitSharma और ViratKohli को एक ही पैमाने पर मत रखिए। आईपीएल जो कि लेटेस्ट आपका परफॉर्मेंस बैरोमीटर है, वहां से क्लियरली आप Virat Kohli को छू भी नहीं सकते। Virat Kohli ये यंगस्टर्स जो आपने गिनाए हैं ना, उनकी परफॉर्मेंस, उनकी फिटनेस, उनके वर्क एथिक्स, उनकी पॉपुलैरिटी, उनका सारा सिनारियो चेकआउट कर लीजिए। कोई भी एक सिंगल आउट परफॉर्मर जो है वो आपके Virat Kohli को एलिमिनेट नहीं कर पाएगा। बट अगर आप परफॉर्मेंस के बेसिस पर RohitSharma को कंपेयर करेंगे तो I am sure सभी जो है ऑलमोस्ट सभी आपके जो यंगस्टर्स हैं वो रोहित को रिप्लेस कर देंगे, अनलेस अनटिल वो हिटमैन का टैग आप उसके ऊपर ना रखिए। तो कृपया कर कर ये एजेंडा मत रखिए, नई T20 कहना इसे बंद कीजिए। Virat Kohli इस T20 squad का हिस्सा है, all because of his performance, his fitness and looking forward also. तीन चार साल वो कहीं नहीं जा रहे हैं। And looking at RohitSharma, वो भाई साहब ड्रॉप हुए हैं, होने चाहिए in T20, all because of his fitness and his performance जो हमने आईपीएल में उनके बैट से देखी। तो कृपया कर कर ये चीजें जो हैं दूसरों के दिमाग में मत डालिए, because ये काम मीडिया का है। यस, आप मीडिया के पार्ट हैं, but as a ex-cricketers सही बात जरूर कीजिए। और मुझे लगता है, हो सकता है मैं इसमें गलत हूं, मैं पर्सनली आपको टारगेट नहीं कर रहा हूं, बट ये मेरा एक reaction है, एक मेरा रिव्यू है, एक मेरा जो है opinion है जो मुझे लगता है। बाकी ऑडियंस के हवाले, ऑडियंस को क्या लगता है।